आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Physics, Chemistry, Biology डाउट्स का सपाया बस अपना फोन उठाओ, क्वेशन की पोटो कीचो क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ So question है हमारे पास the relation between algae and fungi in a lichen is तो हमें इसके अंदर बताना है कि relation क्या होता है algae और fungi के बीच में So guys, basically इनके अंदर symbiosis होता है, मतलब mutual kind of relationship होता है So इसके अंदर क्या होता है lichen के अंदर, fungi जो होती है It is present for water intake मतलब पानी को लेने के लिए कौन present है, इसके अंदर fungi fungi का function इसके अंदर होता है कि वो पानी को लेती है और अगर हम बात करे algae की, तो algae हाँ पर photosynthetic है और वो खाना बनाती है So algae का function इसके अंदर आएगा algae आपको पते है, उनके अंदर chlorophyll A present होती है and ये photosynthetic होते हैं photosynthetic का मतलब क्या हुआ कि ये खाना बनाते हैं, autotroph होते हैं So they prepare food और ये अपना खाना बनाएँगे autotroph है इनके अंदर chlorophyll A present है chlorophyll A responsible होती है, majorly for photosynthesis and fungi का का काम क्या है वो हाँ पर water intake कर रहे है तो ये एक mutual relationship है mutual मतलब दोनों ही यहाँ पर benefit हो रहे है तो हमारा answer इसके अंदर आएगा option one that is symbiosis बाकी हमें जो options दिया है वो है parasitism तो guys parasitism का मतलब होते है कि हमारे पास अगर A species है और B species है तो B अगर ये host है तो A उसके उपर पूरा survive कर रहे है अपना सारा nutrition derive कर रहे है हमें यहाँ पर हमने देखा कि दोनों ही हमारे useful है plant के लिए और next हमें दिया हुए commensalism तो commensalism के अंदर जो दो species होते है उसमें एक को benefit होते है और एक mutual रहता है बट इसके अंदर दोनों को benefit हो रहे है proto-corporation का मतलब है यहाँ पर दोनों corporate कर रहे है so symbiosis का main meaning है कि दोनों mutual relationship में है एक water intake में help कर रहे है और एक खाना बनाने में help कर रहे है इसलिए answer is option 1 Thank you